और इन इन लोगों के अगर बातों से नहीं सुनते हैं जो पंचायत आ, का मालिक होते हैं अगर उनकी बातों को नहीं सुनते हैं तो मैं उनको भी कहता हूं कि मुखिया से इस्तीफा दे दीजिए आप क्योंकि आपसे नहीं संभलेगा आपका पंचायत। अगर ये घर को नहीं रोक सकते हैं।
एक जर्किन दिया था बच्चा लोग के लिए तो वो रोड को प्रशासन हटा दिए और ये तो बिल्कुल सटा हुआ है तीन फीट के अंतर्गत और ये पेड़ जो लगाया गया है ये तो प्रशासन का उचित हाँ प्रशासन का उचित बनता है कि पेड़ को हमेशा बचा के रखें।
जी ये PWD का ही पेड़ है।
अभी पर्यावरण के लिए सरकार बहुत कुछ करते हैं।
चाहेंगे।
हम लोग इसको मना किए कि देखिए अब कम से कम जो ये PWD वाला पेड़ है उसे हट करके बनाइए।
जी।
तो उसने बोला हम प्रशासन से परमिशन ले लिए हैं, आप लोग नहीं।
अनिल लिए। नमस्कार, मैं चंद्रकांत श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं Swatantra news Jharkhand. आज मैं हूं बाबा नगरी झारखंड धाम में, जो ये झारखंड धाम का जो स्थान है ये पूरे झारखंड में कहिए तो परिचय का मोहताज नहीं है और साथ में इस झारखंड धाम को पूरे भारत में कई राज्यों में जानते हैं। गुजरात, मुंबई के अलावा दिल्ली कई राज्यों में इस झारखंड धाम को जानते हैं लोग। देवघर के बाद इसी झारखंड धाम में आते हैं। लेकिन यहाँ के जो लोगों की जो कुछ बातें हैं, कुछ कारनामे हैं जो आप देखेंगे तो आपको भी अजीब सा लगेगा। ये देखिए, ये पेड़ जो है PWD का पेड़ है और ये कह सकते हैं कि बिल्कुल घर के अंदर है और ये घर के अंदर इस पेड़ को ले लिया और घर को बना दिया गया है। अब ये पता नहीं कि कौन सा इंजीनियर इस घर को डिजाइन किया है कि पेड़ घर के अंदर होना चाहिए। एक चीज़ और आप देखिए कि बिजली का जो कनेक्शन है इस घर से मात्र एक फीट के दूरी पे है और ये तार बिल्कुल घर से सटा हुआ है। आप देख पा रहे होंगे जो बिल्कुल तार घर से सटा हुआ जो कलम गया हुआ है। अब बताइए, सबसे पहली बात है कि यहाँ के प्रशासन की लापरवाही है। मैं उनसे कहना चाहता हूँ, जिस थाना के अंतर्गत ये आता है, मैं हीरोडीह से ये कहना चाहता हूँ कि पहली बात है कि ऐसे घर को आपको रोकना चाहिए। इसलिए रोकना चाहिए, जो वन विभाग के लोग हैं उनको भी रोकना चाहिए, इसलिए क्योंकि अगर कल इस जो रोड पे घर बना के इनके बच्चे का कोई हादसा होता है, ये दुकान खुलेगा तो सारा जवाबदेही प्रशासन को होगी। ये वन विभाग का कहीं ना कहीं डीएफओ साहब या फिर हमारे वन विभाग के जो हमारे फॉरेस्ट विभाग से जितने भी लोग हैं, मैं उन लोगों से भी आग्रह करना चाहता हूं कि जो रोड के अंदर इस पेड़ को लिया गया है तो ये समस्या बढ़ा। आइए हम कुछ लोगों से बात
हम लोग इसको मना किए कि देखिए अब कम से कम जो ये PWD वाला पेड़ है उसे हट करके बनाइए।
जी।
तो उसने बोला हम प्रशासन से परमिशन ले लिए हैं, आप लोग नहीं बोल सकते।
अनिल लिए
फिर प्रशासन के पास भी खबर गई, प्रशासन बोला आवेदन दो।
जी।
आवेदन हम लोग नहीं दिए, लेकिन चौकीदार को भेजा, उसने मना किया और फिर पुनः इन्होंने अपने से आप चालू कर दिया कि नहीं हमको परमिशन मिल गया है, हम बनाएंगे।
आइए।
देखिए ये तो सही नहीं है।
जी।
मेरा घर बाबूडीह है, बदरिया पंचायत के अंतर्गत ही पड़ता है।
जी।
मेरा घर रोड से लगभग 20 फीट के अलग है, 20 फीट से दूरी है, 20 फीट के अंदर।
जी।
उसके बाद भी मैंने एक जर्किन दिया था बच्चा लोग के लिए, तो वो रोड को प्रशासन हटा दिए और ये तो बिल्कुल सटा हुआ है तीन फीट के अंतर्गत और ये पेड़ जो लगाया गया है ये तो प्रशासन का उचित हाँ प्रशासन का उचित बनता है कि पेड़ को हमेशा बचा के रखें।
जी, ये PWD का ही पेड़ है।
अभी पर्यावरण के लिए सरकार बहुत कुछ करते हैं।
जी।
जंगल लगा ये लगा वो लगा और ये तो अभी बना बना रहे हैं। अभी तो यहाँ के ग्रामीण ही बोले कि हम लोग प्रशासन से बात किए थे, ये किए थे, चौकीदार भेजा गया। प्रशासन के तरफ़ से कुछ नहीं किया गया है अभी तक।
चलिए बिल्कुल यहाँ के लोगों के लिए खिलाफ है, ये नहीं बनना चाहिए। ये कुछ लोगों से और हम बात करेंगे, तो इनसे हम बात करते हैं। भैया आप बताइए कि पहली बात है ये जो आप देख पा रहे हैं
बिल्कुल सही नहीं है और जिस वक्त ये घर बनाया गया जा रहा था उस समय हमारे ग्रामीणों ने इसको रोका गया, मना किया गया, बावजूद भी थाने में भी इंफॉर्मेशन गया और बोला भी गया वहाँ पे थाने में आया चौकीदार भी यहाँ पे रोकना के काम करो, बोला हम परमिशन ले चुके हैं, हम बनाएंगे। उसके बाद में भी हम लोग को लड़ाई झगड़ा करने के विरोध में है वो।
करने में था, मैं वन विभाग से और ये नज़दीकी प्रशासन से मैं आग्रह करना चाहता हूँ कि ऐसे घिनौने काम करने वाले को सबसे पहले या तो अरेस्ट करिए या तो ऐसे लोगों को काम को रोकिए। कल रह करके यहाँ के लोगों को।
दूसरी बात, इस पेड़ को काटने के बाद इसको क्या किया गया है कि इसमें एसिड डाल दिया गया है, जो कि ये हमारे गांव का नहीं है, ज़मीन लिए गए थे, जो कि ये बाहर के आदमी है।
जी जी
हमारे पूरे गांव वाले लोग इनको मना किया और मना करने के बावजूद भी नहीं रोके ये काम। और देखिए जितना हमारा अपना घर बना हुआ है, पेड़ से हट के दस फीट बीस फीट हट के बनाया गया जा रहा है, लेकिन ये मानने के लिए राज़ी नहीं है। उल्टा हमारे गांव पे दबाव देता है कि आप जो है सो इस तरह से क्यों कर रहे हैं, क्यों तंग कर रहे हैं हमको।
जी।
बिल्कुल।
सबसे पहले तो मैं यहाँ के जनप्रतिनिधि को मैं ये कहना चाहूँगा, जो हमारे यहाँ मुखिया पर और इन, इन लोगों के अगर बातों से नहीं सुनते हैं, जो पंचायत आ, का मालिक होते हैं, अगर उनकी बातों को नहीं सुनते हैं तो मैं उनको भी कहता हूँ कि मुखिया से इस्तीफा दे दीजिए आप, क्योंकि आपसे नहीं संभलेगा आपका पंचायत।
थे।
अगर ये घर को नहीं रोक सकते हैं तो मुखिया से भी इस्तीफा दे दीजिए, पंचायत समिति से भी दे दीजिए और वार्ड सदस्य से भी दे दीजिए, क्योंकि अपनी पंचायत को संभालना आपका फर्ज होता है। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए स्वतंत्र न्यूज़ झारखंड।